अब तक मैंने सबके आंखों में डर देखा था मेरे लिए, और वो डर मुझे खुशी दे रहा था। जब भी चौराहे पे मैं किसी बिल्डर को गोली मारता था तो इधर उधर लोग भागते थे और सबकी आंखें, वो डरी हुई आंखें मुझे मज़ा देती थी। नमस्ते, मेरा नाम Rahul Jadhav और मैं एक काउंसलर हूँ और ड्रग एडिक्ट्स और हैबिचुअल ऑफेंडर्स, criminals को काउंसलिंग करता हूँ। मैं मेरी वाइफ के साथ पूना में खुश हूँ, हैप्पी और पीसफुल लाइफ जी रहा हूँ। लेकिन पंद्रह साल पहले ऐसे नहीं था। पंद्रह साल पहले एक पाव जेल में, एक पाव रेल में, ऐसी लाइफ थी मेरी। आग लगी बस्ती में, मैं अपनी मस्ती में, ऐसी मेरी सोच थी। ऐसा क्यों था? क्योंकि बचपन में मैं पढ़ाई में बहुत कमज़ोर था। माँ बोलती थी कि स्कॉलर लोगों के साथ पढ़ाई कर। मैंने स्कॉलर लोगों के साथ पढ़ाई की, लेकिन मुझे लो मार्क्स मिले। जिनको अच्छे मार्क्स मिलते थे उनकी प्रशंसा हो रही थी, उनको रिस्पेक्ट मिल रहा था। मुझे पता चला कि मैं पढ़ के कुछ डॉक्टर, इंजीनियर और चार्टर्ड अकाउंटेंट नहीं बनने वाला हूँ। तो मैं अपसेट हो गया। मैं आजू बाजू में सोसाइटी में देखा तो कुछ लोग higher standard of living enjoy कर रहे हैं, लेकिन वो इलिटरेट है और क्रिमिनल एक्टिविटीज़ कर रहे हैं। तो मेरी ऐसे लोगों के साथ दोस्ती हो गई और मेरे विचार उनके विचार मैच हो गए और धीरे धीरे मैं ऑर्गेनाइज क्राइम सिंडिकेट का मेंबर हो गया। मुझे इजी मनी इजी मनी की लत लग गई और धीरे धीरे मैं एक्सटोर्शन, हवाला means illegal arms and ammunition dealing, unaudited transaction of money, ये सब एक्टिविटीज़ करते करते मुझे, मैं जब एक साल में एक इलीगल एक्टिविटी करता था, उसके बाद में छः महीने में एक बार करने लगा, फिर तीन महीने में एक बार, और फिर मैं, मुझे वो बिहेवियरल एडिक्शन लगा। करते करते, क्राइम करते करते पुलिस पीछे लग गई, राइवल्स पीछे लग गए, और जो मैं सोशल ड्रिंकर था, ओकेजनल ड्रिंकर था, वो क्रॉनिक अल्कोहलिक हो गया। दिन में तीन से चार बार मैं अल्कोहल लेने लगा, ड्रग्स लेने लगा, क्योंकि नींद नहीं आती थी। अगर पकड़ा जाता हूँ तो फिर पुलिस एनकाउंटर करेगी, ये डर था, या फिर पूरी लाइफ लाइफ में प्रिजन में, जेल में, नहीं तो फिर राइवल से मारने के लिए। इस डर से, इस एंग्जाइटी से मैं डिप्रेशन में गया और मेरा एडिक्शन चालू हो गया।
मेरी नींद उड़ गई, मेरी हेल्थ डिट्रॉइट होने लगी और एक दिन मुझे क्राइम ब्रांच ने पकड़ा। जिस दिन पकड़ा उस दिन मुझे पता नहीं था कि मुझे क्राइम ब्रांच ने पकड़ा। तीन दिन बाद मैं हेलुसिनेशन से बाहर आया तो मुझे समझा कि मुझे पुलिस ने पकड़ा। तीन दिन पुलिस ने मेरा डिटॉक्सिफिकेशन किया, मेरी उल्टियाँ साफ़ की, मुझे नहलाया, मुझे खाना खिलाया और उसके बाद में इन्वेस्टिगेशन चालू किया। मेरे ऊपर सत्रह केस गिरे, अलग अलग डिस्ट्रिक्ट में, अलग अलग पुलिस स्टेशन में, अलग अलग कोर्ट में, और हर केस में फोर्टीन डेज रिमांड और ट्रांसफ़र वारंट पे ऐसे सत्रह cases. Police station court jail, police station court jail. हर इंक्वायरी में वही सवाल पूछे जाते थे, तुम्हारा नाम क्या, कहाँ स्कूल किया, कहाँ कॉलेज किया, दोस्तों से पहचान कैसे होगी, कौन से क्राइम में कौन सा पिस्तल यूज़ किया, seven point six five, nine M M, कौन से क्राइम में कौन को अक्यूज था, कौन सा सिम कार्ड यूज़ किया, कौन सा बाइक यूज़ किया। ये सब बताते बताते हवलदार से लेके डीसीपी तक मैं परेशान हो गया, मैं ज़ॉम्बी हो गया और मुझे पता ही नहीं चल रहा था कि मैं पुलिस स्टेशन में हूँ, कोर्ट में हूँ या जेल में हूँ। और मैं अग्रेसिव होने लगा और किसी के भी ऊपर हाथ उठाने लगा। फिर मुझे साइकेट्रिक ट्रीटमेंट चालू हो गई हॉस्पिटल में और एक महीना मैं हॉस्पिटल में था। उसके बाद में मेरी कोर्ट की तारीख चालू हो गई। मुझे पता चला कि इतने सारे केसेस मेरे ऊपर है, लेकिन जिनके लिए मैंने काम किया वो लोग मुझे अब हेल्प करने के लिए नहीं है। तो मैंने घर वालों से हेल्प मांगी। घर वालों ने गांव की ज़मीन बेची, फ्लैट गिरवी रखा और माँ ने थोड़े कंगन बेचे, कान की बालियाँ बेची, तो थोड़ा बहुत पैसा जमा हो गया। लेकिन हर एक केस के लिए बेल के लिए पच्चीस हज़ार, सॉल्वेंसी के लिए पच्चीस हज़ार और केस छुड़वाने के लिए वकील को पच्चीस हज़ार, ऐसे पचहत्तर हज़ार एक केस और ऐसे सत्रह केसेस। तो उतने पैसे हमारे पास नहीं थे। तो कुछ जो पैसे थे उसमें छः सात केस छूट, छः सात केस से मैं छूटने वाला था, जो बचे हुए थे। तो उसके बारे में मैंने सोचना चालू किया। तो मेरे आजू बाजू में जो हार्डकोर criminals थे वो खुद के केस खुद लड़ रहे थे। तो मैंने उनसे एडवाइस लिया, गाइडेंस लिया और IPC, CrPC, evidence act, Maharashtra prison manual, Indian constitution, ये सब पढ़ा।
कोर्ट में ज़्यादा से ज़्यादा देर रहा, हवालदार को रिक्वेस्ट किया, गार्ड्स को, और सब क्रॉस एग्जामिनेशन एग्जामिनेशन ऑब्जर्व किया और मेरे हर एक केस का बेल मैंने पास करवा के लिया। और फिर जनवरी 2010 में मैं जेल से बाहर आया। मैंने डिसाइड किया कि अब क्राइम नहीं करना है, अब जो बचा हुआ लाइफ है वो मैं मेरे फैमिली के साथ स्पेंड करूँगा और कुछ अच्छा काम करूँगा, उनको तकलीफ़ नहीं दूंगा। लेकिन मैंने गैंग छोड़ा था, लेकिन गैंग की एक्टिविटीज़ चालू थी। बिल्डर्स को धमकियाँ आ रही थी, बिल्डर्स के ऊपर फायरिंग हो रही थी, फिल्म पर्सनैलिटी को धमकियाँ आ रही थी, उनके ऊपर फायरिंग हो रही थी, और सस्पेक्ट करके जो बेल पे से बाहर आए उनको उठाया जा रहा था। तो मेरे को भी सस्पेक्ट करके उठा रहे थे। तो मैं जहाँ जहाँ काम पे जा रहा था वहाँ ड्यूटी पे से मेरे को उठा रहे थे। फिर मैं वापस ड्यूटी ज्वाइन करने के लिए जाता था तो फिर मुझे पुलिस वेरिफिकेशन और कैरेक्टर सर्टिफिकेट पूछते थे, जो मैं नहीं दे पाया। मेरी नौकरी छूट गई। मैं जॉब करना चाह रहा था, सुधरना चाह रहा था, लेकिन जॉब छूट रहा था मेरे से। मैं एडिक्शन छोड़ना चाह रहा था, वो छूट नहीं रहा था। मैं क्राइम छोड़ना चाह रहा था, लेकिन वापस वही मुझे खींच रहा था वहाँ पे। मैं पागल जैसा हो गया और मेरा एडिक्शन ज़्यादा बढ़ गया और मैं घर से ज़्यादा देर बाहर रहता था, रास्ते पे रहता था। पागल जैसा होने की वजह से घर वालों ने मुझे थाने में, हॉस्पिटल में, मेंटल हॉस्पिटल में एडमिट करने के लिए लेके गए। वहाँ पे डॉक्टर ने कहा कि इसको, ये ड्रग एडिक्ट है, तो इसको साइकोलॉजिकल सेंटर में लेके जाओ। जब मुझे साइकोलॉजिकल हेल्थ केयर सेंटर में लेके गए तो उन्होंने कहा ये ड्रग एडिक्ट है, तो इसको डिटॉक्सीफाई करने पड़ेगा पहले। तो मेरे को डिटॉक्सीफाई किया। पंद्रह दिन के बाद साइकेट्रिस्ट ने कहा कि इसको डी एडिक्शन सेंटर में, रिहेबिलिटेशन सेंटर में एडमिट करो, क्योंकि इसको अभी डिस्चार्ज देंगे तो ये वापस वही करने वाला है, क्योंकि ये हैबिचुअल ऑफेंडर है और ड्रग एडिक्ट है। तो मुझे पूना में लेके आए डी एडिक्शन सेंटर में। यहाँ पे मैं एडमिट हो गया पूना में। यहाँ पे जब एडमिट हुआ तो मेरे साथ में सब लोग ड्रग एडिक्ट थे, लेकिन उनके घर वाले अच्छे थे, उनकी फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी थी, उनको नौकरी थी, उनको खाली एडिक्शन छोड़ना था। लेकिन मैं डर गया। सब लोग तीस दिन के बाद ट्रीटमेंट के बाद जा रहे थे, लेकिन मुझे जाना था वापस मुंबई यहाँ से, तो मैं डर गया, क्योंकि बाहर जाने के बाद वही दुनिया थी, पुलिस वापस पीछे, वापस क्रिमिनल वर्ल्ड, वापस नौकरी नहीं मिल रही है, वापस एडिक्शन चालू हो जाएगा। तो मैंने काउंसलर को रिक्वेस्ट किया कि मुझे उस दुनिया में नहीं जाना है, मैं यही रहता हूँ, बाहर जाने के बाद मेरा एडिक्शन वापस चालू हो जाएगा, तो मैं नहीं चाहता।
तो काउंसलर ने कहा कि यहाँ रहना है तो पैसे देने पड़ते, अगर यहाँ रहना है और आपके पास पैसे नहीं है तो फिर इधर ड्यूटी करनी पड़ेगी, हाउसकीपिंग, वार्ड इंचार्ज की। तो मैंने हाँ कहा, क्योंकि हमारे घर पे पैसे नहीं थे मेरे ट्रीटमेंट के लिए। तो मैं वहाँ पे एज ए वॉलंटियर करके काम करने लगा। पहले हाउसकीपिंग की। मैंने लाइफ में कभी जेल में भी कभी खुद के हाथ से बर्तन नहीं धोए थे, कपड़े नहीं धोए थे, सब चोर चमारों से मैं काम करवा के लेता था। लेकिन यहाँ पे मुझे वो हाउसकीपिंग करना पड़ा। तो गुस्से से मैं Toilet के कमोड साफ करता था, गुस्से से वो ग्लासेस क्लीन करता था, और वो ग्लासेस बहुत क्लीन होती थी, वो कमोड्स बहुत क्लीन होते थे। और क्लीन होने के बाद मुझे बहुत अच्छा महसूस होता था, ऐसा लग रहा था मैंने मन साफ किया मेरा। तो पेशेंट्स भी जाते थे तो वो देखते थे कि राहुल सर बहुत अच्छे से साफ करते हैं सब, तो उनको क्या मालूम कि मैं सब गुस्से से साफ कर रहा हूँ। तो हाउसकीपिंग से मुझे वेंट आउट होने के लिए चांस मिला। उसके बाद मैं हाउसकीपिंग सोलह सोलह घंटा करता था, क्योंकि दिमाग में सब विचार थे, पास आ रहा था, तो उसे भूख लगती थी मुझे, और मैं बहुत खाना खाता था और नींद आती थी। तो मेरा इंसोम्निया गया, एंग्जाइटी गई, मैं फिजिकली फिट हो गया। मैंने वहाँ पे फर्टिलाइज़र प्रोजेक्ट पे काम किया, सेवन पिट्स थे, उधर का कचरा, वेट गार्बेज, ड्राई गार्बेज वो बना के फिर छः सात दिन महीने में वो बनता था। तो एक दिन माँ आई और उसको मैंने वो फर्टिलाइज़र दे दिया, दस रुपये का एक पैकेट था। तो पहले मैं फिरौती मांगता था, किडनैपिंग करता था, हवाला करता था, उससे मेरे को जो पैसे मिलते थे पचास हज़ार एक पेटी, तो वो मैं घर पे देता था माँ को, तो माँ नहीं लेती थी। लेकिन ये दस रुपये का जो फर्टिलाइज़र था, वो जो खत था, वो माँ ने ले लिया। तो मेरी लाइफ में पहली बार माँ ने मेरी वो जो कमाई थी वो ले ली, मुझे बहुत अच्छा लगा, मेरी पहली मेहनत की कमाई। उसके बाद में वहाँ पे मैं वॉलंटियर करके काम करने लगा, वार्ड इंचार्ज। मैं पेशेंट की उल्टियाँ साफ करने का, उनके पोटी साफ करने का, उनको नहलाता था, कपड़े पहनता था, खाना खिलाता था। तो डिटॉक्सीफाई हो जाने के बाद वो नॉर्मल होते थे, तो उनकी फैमिली आती थी और बोलते थे कि आप भगवान हो सर, आपकी वजह से हमारा बेटा अब ठीक हो गया, और वो आपको रोल मॉडल समझता है। तो मैं एकदम परेशान होता था कि मैं ये डिज़र्व नहीं करता ये प्रशंसा, आपको पता नहीं मैं कौन हूँ। लेकिन मेरे काउंसलर ने मुझे बताया कि वो तुम्हारी प्रशंसा नहीं कर रहे, तुम्हारे काम की प्रशंसा कर रहे हैं। तो ऐसे ही काम करता रहेगा तो तू एक दिन रोल मॉडल बनेगा।
तो मुझे वहाँ पे एक वॉलंटियर करके आइडेंटिटी मिली, एक सोशल वर्कर करके आइडेंटिटी मिली। तो अब तक मैंने सबके आंखों में डर देखा था मेरे लिए, और वो डर मुझे खुशी दे रहा था। जब भी चौराहे पे मैं किसी बिल्डर को गोली मारता था तो इधर उधर लोग भागते थे और सबकी आंखें, वो डरी हुई आंखें मुझे मज़ा देती थी, और आज इन आंखों में मुझे खुशी दिखाई दी। तो ये अलग ही मुझे महसूस हो गया, वो मुझे वो अच्छा लगा, इससे मुझे हाई मिली। वहाँ पे काउंसलर ने सब ड्रग एडिक्ट को एक दिन बुलाया और पूछा कि पुणे में मैराथन है, तो तीस दिन के बाद मैराथन है, कौन पार्टिसिपेट करेगा? तो सब लोग जिम में जाते थे, सूर्य नमस्कार योग मारते थे। तो कोई किसी ने हाथ नहीं उठाया, कोई दौड़ता नहीं था। तो मैंने हाथ उठाया, तो काउंसलर ने पूछा तुझे कुछ एक्सपीरियंस है क्या दौड़ने का? तो बोला दस साल में पुलिस से भागा, पुलिस कभी मुझे पकड़ नहीं पाई, पुलिस पीछे पब्लिक पीछे, तो अब तक कोई मुझे पकड़ नहीं पाया। मेरे में और कुछ क्वालिटी है पता नहीं, लेकिन मैं भाग सकता है, मेरे में ये क्वालिटी है। तो मैं गेट पास पे, डी एडिक्शन सेंटर पे गेट पास से रोज़ सुबह दौड़ने लगा। पहले मुझे तकलीफ़ हो गई, उसके बाद में धीरे धीरे मैंने गाइडेंस लिया काउंसलर का, और तीस दिन के बाद मैं मैराथन में दौड़ा दस किलोमीटर। जब मैं दस किलोमीटर दौड़ा मैराथन में, तब सब वाइट कॉलर लोगों में दौड़ा। अलग दुनिया में जो लोग थे मेरे लिए, उन लोगों से मैं पीछे था बचपन से, खुद को समझ रहा था बहुत पीछे हूँ, उनसे मैं बहुत तेज़ भाग रहा था। मैं 52 मिनट्स में 10 किलोमीटर भागा और मुझे बहुत अच्छा लगा। उसके बाद मेरी माँ आई मिलने के लिए डी एडिक्शन सेंटर में। माँ को बोला मेरा एडिक्शन तो छूट गया है और मैं बाहर जाने के बाद हाउसकीपिंग नहीं तो सिक्योरिटी गार्ड का काम करूँगा, मैं आता हूँ बम्बई में घर पे वापस। माँ बोली नहीं बाबा तू इधर ही रह, तू उधर आएगा तो वापस वो क्राइम होता है, एडिक्शन होता है, तू पुलिस आती है ढूंढने के लिए, तो घर पे तमाशा हो जाता है, तू इधर ही रह। तो मुझे बहुत बुरा लगा। तो उस दिन मैंने गेट पास पे रनिंग के लिए बाहर जाने के लिए गेट पास लिया था, मैं रनिंग कर रहा था, तो हमेशा की तरह एक दो घंटा दौड़ता था। तो उस दिन मैं पुणे से दौड़ना चालू किया और सोच रहा था मेरे पास्ट लाइफ के बारे में, किसको किसको मैंने हर्ट किया, किसको किसको नुकसान पहुंचाया, अभी मेरा आगे लाइफ क्या है, या ऐसा क्यों हो गया, आज मेरे दोस्त लोग कहाँ हैं, किधर है, आज मैं यहाँ हूँ, तो मैं कौन से फैमिली से बिलोंग करता हूँ, आज मैं क्या कर रहा हूँ। ये सब मैं सोचते सोचते लोनावाला कब आया मुझे पता ही नहीं चला। 62 किलोमीटर में सिर्फ पानी पे भागा। तो काउंसलर ने बताया कि तू नॉर्मल रनर नहीं है, टेन के फोर्टी टू के वाला, तू अल्ट्रा मैराथन रनर है। तो रनिंग करने के बाद मुझे बहुत अच्छा लगा।
जो हैप्पीनेस, जो सेटिस्फेक्शन मुझे दारू, चरस और बटन्स लेके मिल रहा था, वही सेटिस्फेक्शन मुझे लॉन्ग डिस्टेंस रनिंग में मिलने लगा। मेरी हैप्पीनेस और सेटिस्फेक्शन की डेफिनेशन चेंज हो गई। मरीन लाइन शिफ्ट हो गया। फिर मैं Oberoi Trident to Bandra Bandstand 21-25 kilometre दौड़ने लगा। वहाँ पे मेरी दोस्ती हो गई बहुत सारे रनर्स से और मुझे सब रनर्स करके पहचानने लगे। वहाँ पे जब दौड़ रहा था तो वहाँ पे नज़दीक में एंटी एक्सटॉर्शन सेल का मुंबई क्राइम ब्रांच का ऑफिस था। वहाँ पे सीनियर पीआई सर थे, उन्होंने मुझे पकड़ा और ऑफिस में लेके गए। बोला यहाँ क्या कर रहा है? तो उनको मैंने बताया, मेरे मेडल्स बताए, मैं कौन से कंपनी में काम करता हूँ, वहाँ का आईडी बताया और डी एडिक्शन सेंटर के काउंसलर को फ़ोन किया। तो उनको ट्रस्ट हो गया कि मैं सच में सुधर गया हूँ और 42 किलोमीटर साढ़े तीन घंटे में दौड़ता हूँ। तो उसके बाद उन्होंने कभी मुझे वापस बुलाया नहीं, उन्होंने एक पत्रकार को बुलाया और फिर मेरी न्यूज़ न्यूज़पेपर में आ गई। तो सब लोग को पता चला कि मैं सुधर गया हूँ। तो सब लोग मुझे वेडिंग के लिए और वेडिंग सेरेमनी के लिए, बर्थडे सेरेमनी के लिए बुलाने लगे। तो मैं ये मैसेज और लोगों को देना चाहता था कि ड्रग्स छूट सकता है और जेल से छूटने के बाद लाइफ वापस ठीक हो सकती है। हम लोग भी और लोगों की तरह बीच चौराहे पे वड़ा पाव और पानी पूरी खा सकते हैं, नॉर्मल लाइफ जी सकते हैं, सुबह आठ से शाम को छः बजे तक काम कर सकते हैं। तो ये मैं होप्स देना चाहता था। इसके लिए मैंने मुंबई से दिल्ली रन करने की डिसाइड की और मुंबई से दिल्ली रन मैंने 1475 किलोमीटर ट्वेंटी नाइनटीन डेज सेवन आवर्स में कंप्लीट किया। और जो जो डी एडिक्शन सेंटर आए थे, जो जो प्रिजन्स थे, वहाँ पे मैंने उन लोगों के लिए मैसेज दिया। और आज मैं एज ए काउंसलर करके डी एडिक्शन सेंटर्स में काम करता हूँ। तो मेरा यही कहना है यंगस्टर्स से कि मुझे चांस मिला, मुझे अपॉर्चुनिटी मिली सुधरने की, मेरा एडिक्शन छूट गया, लेकिन हर किसी को अपॉर्चुनिटी मिल नहीं मिलती। अगर किसी को अपॉर्चुनिटी मिल रही है तो वो ना छोड़े। Friends, the day I started running was the day I started truly smiling again. This was the message I want to give.
क्योंकि आप josh Talks देख रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि आप अपनी ज़िंदगी में कुछ बड़ा करना चाहते हैं और वो सारे स्किल्स सीखना चाहते हैं जिनसे आप अपने सपने पूरे कर सकें। और आपके इन्हीं सपनों को पूरा करने में मदद करता है josh Talks का इंग्लिश स्पीकिंग ऐप, जिसमें हम आपकी मदद करते हैं उन सारे स्किल्स को सीखने में जिनसे आप बाकियों से आगे बढ़ सकते हैं। चाहे इंग्लिश बोलने में कॉन्फिडेंस और फ्लुएंसी की कमी हो या पर्सनालिटी डेवलप करने में परेशानी हो रही है, इस सब के लिए आपको वन स्टॉप सोल्यूशन हम देना चाहते हैं और इसका नाम है josh talks English speaking app. तो इंतजार किस बात का है, आज ही डाउनलोड कीजिए josh talks English speaking app और अपनी सक्सेस की तरफ एक नया कदम बढ़ाइए। Click the link now.